बिग बॉस और आक्टर सधार शिकला के निधन ने मनुरंजन जगत को गमगीन कर दिया सधार शिकला के निधन की खबर सुनकर बॉलिवर्ड टीवी इंडस्ट्री के दो सदमे में हैं रिपोर्ट के मताबिक 40 वर्षी अभिनेता का दिल का दोरा पढ़ने से निधन हुआ अभिनेता को टेलिविजिन उद्यों के सबसे फिट अभिनेताओं में से एक माना चाता है उनके निधन की खबर पर किसी को भी यकीन नहीं हो पा रहा था वहीं सधार्थ की लाइफ स्टाइल कसरत और स्वास्त के सम्मंदी कई राय और रिपोर्ट सामने आई है जिसमें ये सभी कारण निधन की वज़ा मानी जा रही है आपको बता दे कि अभिनेताओं के करीबी सुत्रों के रिसार भले है सधार्थ एक शेश अभिनेता थे लेकिन उनकी कुछ आदते थी जो उनके स्वास्त के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं थी वरक्सर हाई प्रोटीन डाइट लेते थे और अपने बोडी को और बहतर बनाने पर फूकस करते थे अधिक वर्काउट के कारण उन्होंने अपने बहुत सारी आंत्रिक शक्ती खो दी थी उन्हें अच्छी नीन नहीं आती थी इन सब कारणों की वज़े से अपने रूटीन लाइफ में वो बहुत चिर्चिरे और उद्धम मचाने वाले हो गए थे उनके अंतिम संसकार में मौचूद अभिनेता राहूल महाजन ने भी उनके फिटनेस के बारे में काफी कुछ शेयर किया राहूल और सिधार्ट ना सिर्फ अच्छे दोस्त थे बलकि जिम पार्टनर भी थे अभी नेता ने शेयर किया कि सिधार्ट बहुत फिट थे और उनके दोस्त उने सूपर मैन कहते थे हर तरह का खाना पचा सकते थे और इसमें उनकी फिटनेस शामल नहीं थी राहूल महाजन ने कहा कि वो बाहर से अच्छी बॉडी बनाने में सक्षम था लेकिन इसका दिल फेल हो गया था वो बॉडी बिल्डिंग के आईकॉन थे और उनका काम भी अच्छा चल रहा था वो अपने काम और अपने जीवन के प्रती बहुत भावग थे सिधार्थ कहते थे कि वो किसी भी तरह की मानसिक तनाओं को समाल सकते हैं बता दे कि डॉक्टर्स ने सिधार्थ को ज़्यादा एक्सराइज करने से मना किया था सिधार्थ की तब्यद बिगरने पर उनकी मा ने अपनी फामिली डॉक्टर को भी बुलाया था उन्होंने ही सिधार्थ को इस्पिताल ले जाने के लिए कहा था सिधार्थ हर दिन अपनी बोड़ी को फिट रखने के लिए तीन से चार घंटे एक्सराइस करते थे लेकिन डॉक्टर ने उन्हें जादा एक्सराइस करने से मना किया था वो बोड़ी बनाने के लिए प्रोट टेक आया था खलाल आप इस पर क्या कहना चाहते कमेंट बॉक्स में बताईए चुड़े रहे हमारे साथ नेक्स नाइन लाइफ से सुर्भी के रपोर्ट